हालो फ्रेंड्स आज हम स्केच करना सिखेंगे आज मैं आपको एक स्केच करके दिखा रहा हूं जो हमारे इंडियन स्कल्प्चर होते हैं उनका इसमें क्या डिटेर्स देनी हैं और कितना इसको सिंप्लिफाइड रखना है आज हम यह देखेंगे सबसे पहले आपको एक प्रपोर्शन लेना होगा कि आमने को कितना बड़ा बनाना है और कितना बड़ा उसका टॉटल वो रहेगा एक बार इस चीज को क्लियर करने के बाद ही हम उसको पूरा बनाने का काम करते हैं शुरुआती हमारी जो रेखाएं होंगी इसमें इस पूरे स्कुल्प्चर का मॉमेंट सेट कर देगी कि हमको कहां पर और क्या बनाना है और कितना इसमें डिटेल देनी है करते हैं अग्सक्वान कैने शरुप्शर में सबसे ज्यादा मात्पूर्णा होती है कि उसकी रिद्म आपने कैच किए अगर आपने और आपने उसकी सड़ंग से का रिद्म आपने काच नहीं की तो इसका आपके देखे consistent इसके रिदम को आप परफेक्टली ड्रो कर पाएं या कैच कर पाएं एक बार रिदम अगर आपने कैच कर ली तो उसके बाद अगर उसमें थोड़ी बुद अशुद्या भी रही तो थोड़ी बुद कामिया भी रही तो भी वो चल सकता है लेकिन अगर रिदम नहीं हुई तो मुश्किल रहेगा कोई लेकिनानकी कोईड़ नहीं है हुईया हुईया इया हुईया कोईदी दिता के वहादया हुईया मुश्किल रहेगा हुझ कर फोट्यों करें हम बड़ कर दोज यह दो कर दो यह उता है नहीं हो जयाओ irre हमें काह्या है सकति कि झालुज अपचली कर दो के लिए कर दो कि अबता है करते हैं गो उता है तो शोफब दो एथब के लिग नहा है यहाँ आया है झाल तो साथियों ये था हमराज का स्केच्च आप प्रैक्टिस करिए इसके बनाने के थैंक